नमस्कार, आप देख रहे हैं Mathematics Gyan और मैं अनुपम शर्मा आपका स्वागत करता हूं। आपके सामने देखिए दो क्वेश्चन लिखे हुए हैं। इन क्वेश्चंस को देख करके ही अच्छे अच्छों की हवा निकल जाती है। इसलिए नहीं कि ये बहुत कठिन है, इसलिए कि इनकी कैलकुलेशन बहुत ज्यादा करनी पड़ती है। लेकिन मैं आपके लिए ऐसा तरीका लाया हूं कि आज के बाद आप कैलकुलेशन करना भूल जाओ, क्वेश्चन देखो और डायरेक्ट आंसर। जैसे पंद्रह हजार रुपए का तीन वर्षों में दस प्रतिशत ब्याज की दर से चक्रवृद्धि ब्याज निकालना है, तीन साल का निकालना है। तीन साल के लिए हम एक नंबर लिखेंगे तीन तीन एक। पंद्रह हजार का दस प्रतिशत लेना है तो पंद्रह हजार का दस प्रतिशत हो गया पंद्रह सौ रुपए। फिर इसका दस परसेंट लूंगा तो एक सौ पचास रुपए और फिर इसका दस परसेंट लूंगा तो पंद्रह रुपए। अब इनको मल्टीप्लाई करके ऐड कर दीजिए तो पंद्रह तिया पैंतालीस सौ रुपए प्लस एक सौ पचास को तीन से गुणा करोगे चार सौ पचास और प्लस पंद्रह, इनको ऐड करो और जो रिजल्ट आएगा वही आपका आंसर होगा। तो क्या रिजल्ट आएगा? फाइव सिक्स नाइन फोर, यानी कि पंद्रह हजार का तीन साल में दस परसेंट के रेट में चार हजार नौ सौ पैंसठ रुपए ब्याज होगा। ऐसे बहुत सी ट्रिकें यूट्यूब पे आपने सीखी होगी, लेकिन जब ऐसा क्वेश्चन आ जाता है कि दस हजार रुपए का दस प्रतिशत की दर से ढाई साल का चक्रवृद्धि ब्याज बताओ, तो यूट्यूब पे ऐसी ट्रिकें नहीं मिलेंगी। लेकिन मेरे पास इसके लिए भी ट्रिक है, मतलब मैं इसको भी इसी तरीके से लगा सकता हूं। कैसे लगाऊंगा? इसके लिए मैं एक कोड लिखूंगा फाइव फोर और वन। दस हजार का दस परसेंट एक हजार हो गया, फिर इसका दस परसेंट सौ हुआ और फिर इसका दस परसेंट दस। अब इसको मल्टीप्लाई करिए तो ये मेरे पास बनेगा पांच हजार चार सौ दस रुपए। अब इनको ऐड कर दीजिए तो ये बनेगा पांच चार यानी कि पांच हजार चार सौ दस। लेकिन चूंकि मुझे ढाई साल का निकालना है तो मैं इसका आधा कर दूंगा, यानी इसका आधा, तो ये आंसर आएगा सत्ताईस सौ पांच रुपए। देखा, जितना टाइम इसमें लगेगा उतना ही टाइम इसमें भी लगेगा। तो इस तरीके से अगर आप भी करना चाहते हो, चुटकियों में आंसर निकालना चाहते हो, तो हमारे साथ थोड़ी देर के लिए बंध जाइए और वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखते रहिए। अगर आप भी चाहते हैं कि इसी तरीके से दस सेकंड के अंदर, चाहे पूरे वर्षों में पूछा जाए या आधे वर्षों में पूछा जाए, तुरंत आंसर निकाल लें। तो आपको मेरे साथ थोड़ी देर के लिए बंध जाना है, बगैर स्किप किए पूरी वीडियो को जरूर देखिएगा। मैं आपको इन सारे कोड का फंडा समझा दूंगा कि ये कैसे निकाले जाते हैं। याद नहीं करना पड़ेगा, कोई कोड आपको याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। मैं बनाना सिखा दूंगा कि कोड को कैसे बनाया जाता है। फिर चाहे वो तीन साल का पूछे या तीस साल का, ढाई साल का पूछे या साढ़े दस साल का, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। सबके लिए बस आप कुछ नंबर्स लिखोगे, कैलकुलेशन करोगे, डायरेक्ट आंसर आ जाएगा। तो बिना टाइम वेस्ट किए हुए शुरू करते हैं। पहले मैं बात करूंगा कोड की, कि जब मैं compound interest यानी चक्रवृद्धि ब्याज के क्वेश्चन लगा रहा होऊंगा तो उसके लिए कोड कहां से आएंगे। मैं एक कोड लिख दे रहा हूं और सारा उसी को यूज करके बना दिया जाएगा। वैसे मैंने इस कोड पर पहले वीडियो बना रखी है और उसमें मैंने सिखाया हुआ है कि compound interest के लिए कोड कैसे बनाए जाते हैं। तो अगर आपने अभी तक नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक खोज करके आप देख लीजिएगा, तो उसमें आपको पता चलेगा कि कोड कैसे बनाते हैं। बट यहां मुझे बनाना नहीं है, सिर्फ एक लाइन आपको ध्यान रखनी है, दो वर्षों का चक्रवृद्धि ब्याज। अगर दो साल का चक्रवृद्धि ब्याज आपको लेना है तो उसके लिए एक सिंपल कोड हम लोग इस्तेमाल करते हैं टू रेशियो वन का, यानी कि एक नंबर टू लिखा जाता है, एक नंबर वन लिखा जाता है। वैसे यहां पे ये कोई रेशियो नहीं है क्योंकि मुझे तो इनको ऐड यानी मल्टीप्लाई करके ऐड कर देना होता है, तो इसको रेशियो कहना उचित नहीं है। बस ये मैं कह सकता हूं कि एक नंबर टू है और एक नंबर वन है दो साल के लिए। लेकिन जब हम तीन वर्षों का चक्रवृद्धि ब्याज निकाल रहे होंगे तब प्रॉब्लम आ जाती है। आप YouTube पे वीडियो देखोगे तो बताया जाता है ये कोड याद कर लीजिए, ये कोड याद कर लीजिए, लेकिन क्वेश्चन बनता है कि कितने कोड याद कर लोगे। तो उसका विकल्प क्या है, ये जो हमारे पास कोड आया है इसी के पहले वन बढ़ा करके इसी में ऐड कर देना है, यानी कि इस टू वन के पहले अगर मैं वन बढ़ा दूं तो ये कोड मेरे पास कुछ इस तरीके से बन जाएगा वन टू वन। अब इनको अगर ऐड करो तो ये तीन साल के लिए कोड पता चल जाएगा। चेक कर लो, टू और वन थ्री, टू और वन थ्री और फिर लास्ट में वन। ये तीन साल का कोड पता चल गया। अब अगर मुझे चार वर्षों का चक्रवृद्धि ब्याज निकालना है तो इसके लिए भी तरीका वही है कि एक इसके नीचे बढ़ा करके हम इसी में ऐड कर देते हैं। तो एक और आसान तरीका है कि अब बार बार लिख के ऐड करने से अच्छा है तीन इसके आगे एक बढ़ाना है और इसमें ऐड करना है ना, तो मैं उस वन को इसी में ऐड कर दूं तो ये चार आएगा, फिर ये एक एक बढ़ जाएगा, मतलब तीन और तीन का एडिशन छह, फिर तीन और एक का एडिशन चार और फिर इसके बाद लास्ट में एक। तो ये चार साल के लिए कोड हो गया। अगर मुझे पांच वर्षों का चक्रवृद्धि ब्याज निकालना है तो फिर वही तरीका, यहां पे एक में बढ़ा दूं तो चार और एक पांच आ जाएगा, फिर जोड़ते चले जाइए छह चार दस, फिर छह चार दस, फिर चार एक पांच और लास्ट में एक। ये पांच साल का हो गया। अभी छह साल का मुझे चक्रवृद्धि ब्याज निकालना हो, फिर से वही तरीका, एक बढ़ा दीजिए, ये छह हो गया, फिर जोड़ते चले जाइए दस पांच पंद्रह, दस और दस बीस, दस पांच पंद्रह, पांच और एक छह और लास्ट में वन। मतलब कितना भी पूछ बैठे सारे के सारे कोड आप खुद निकाल सकते हो। और फिर सिंपल सा तरीका होता है, जैसे मैंने अभी लगाया था कि पंद्रह हजार आपका मूलधन था, तीन साल का पूछा था, तो मैंने तीन साल वाला कोड ये तीन, ये तीन और ये एक यूज किया था। पंद्रह हजार पर दस परसेंट, परसेंट निकालना आप जानते हो कि पंद्रह हजार का दस परसेंट यानी कि गुणे दस बटे सौ, दो जीरो दो जीरो कट गए, ये पंद्रह सौ बचा। अब दोबारा मैं इसी का दस परसेंट तब तक निकालता रहूंगा जब तक वन पे न पहुंच जाऊं। तो पंद्रह सौ का जब दस परसेंट इसी तरीके से निकालोगे तो एक सौ पचास आएगा और फिर इसका दस परसेंट निकालोगे तो पंद्रह आएगा। अब इनको आपस में मल्टीप्लाई कर लेना है तो पंद्रह तिया पैंतालीस सौ हो गया, इसको मल्टीप्लाई करोगे चार सौ पचास हो गया और इसको मल्टीप्लाई करोगे तो पंद्रह आ जाएगा। और इन तीनों को जैसे जोड़ोगे वो तीन साल का चक्रवृद्धि ब्याज आपको पता चल जाएगा। तो जब इनको मैं जोड़ूंगा तो ये हो गया चार नौ छह पांच, यानी कि चार हजार नौ सौ पैंसठ रुपए पंद्रह हजार पर तीन साल का चक्रवृद्धि ब्याज होगा। कभी-कभी मिश्रधन पूछ लेता है यानी कि अमाउंट, तो अमाउंट के लिए इसी में आपका प्रिंसिपल यानी कि पंद्रह हजार ऐड हो जाएगा, तो ये आपका अमाउंट बन जाएगा। अभी आपको चार साल का निकालना पड़ता तो ये कोड हो जाता फोर सिक्स फोर और वन। तरीका वही है, पंद्रह सौ का दस परसेंट एक सौ पचास का दस परसेंट पंद्रह, और जब इसका भी दस परसेंट निकालते तो पंद्रह का दस परसेंट यानी कि वन पॉइंट फाइव। अब इनको मल्टीप्लाई करते तो जब चार से मल्टीप्लाई करते तो ये मेरे पास आ जाता छह हजार, यहां पे मल्टीप्लाई करते तो ये आ जाता नाइन हंड्रेड, और यहां पे जब मल्टीप्लाई करते तो ये आ जाता सिक्सटी, और इसको जब मल्टीप्लाई करते तो ये वन पॉइंट फाइव आ जाता, और इनको जैसे ऐड करता ये चार साल का चक्रवृद्धि ब्याज पता चल जाता। तो बहुत आसान सा प्रोसेस होता है। कोड निकालना आप सीख गए, समझ लीजिए कि सारा का सारा compound interest आपने सीख लिया, सारी प्रॉब्लम अपने आप खत्म हो जाती है। दूसरा तरीका है इसी में आधे वर्षों वाला, उस पर भी हम लोग डिस्कशन कर लेते हैं। तो जब हमको आधे साल वाले क्वेश्चन की जरूरत पड़ती है तो उसके लिए भी कुछ कोड की जरूरत पड़ती है। कोड का ओरिजिन जो है, जो हमने पहले अभी कोड लिखे थे वही है। मतलब अगर मुझे एक वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज लेना होता है, एक वर्ष का compound interest, तो इसके लिए सिंपली वन का रेशियो बनाता है अपने प्रिंसिपल यानी मूलधन के साथ। अगर दो साल का, मैं थोड़ा सा गैप करके लिख रहा हूं, अगर दो साल का compound interest लेना होता है तो ये टू और वन का रेशियो बनाता है। अगर तीन साल का लेना होता है तो ये थ्री, थ्री और वन का रेशियो बनाता है। कैसे आता है अभी अभी आपको मैंने सिखाया था, इसी में वन इंक्रीज करते हुए चले जाते हैं। अभी चार साल का बनाना हो तो चार साल में यहां पे वन इंक्रीज करके ये फोर हो जाता है, सिक्स, फोर और वन। ऐसे अगर पांच साल का बनाना हो तो पांच साल में यहां पे पांच, दस, दस, पांच और एक, इसी तरीके से चलता चला जाता है। लेकिन अब मैं लेने जा रहा हूं आधे साल वाले, तो अब जरा एक साल का तो मुझे पता है, दो साल का मुझे पता है, लेकिन अगर इन दोनों के बीच में पूछे, इन दोनों के बीच में मतलब एक साल से ज्यादा और दो साल से कम, तो यहां पे कैसे पूछता है, यहां पे पूछेगा डेढ़ वर्ष यानी कि एक सही एक बटे दो वर्ष का compound interest. इस तरीके के क्वेश्चन जब पूछता है तो फंसा देता है, लेकिन यहां कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। मुझे इन दोनों के बीच का डेढ़ वर्ष लेना है तो मैं क्या करूंगा, इनके कोड को ऐड करके आधा कर दूंगा। मतलब पहले मैं वन बाई टू लिखूंगा और इनके कोड को ऐड कर दूंगा, तो दो एक तीन, और इधर तो एक है ही। तो यानी अगर डेढ़ वर्ष का मुझे चक्रवृद्धि ब्याज निकालना हो तो कोड मेरे पास तीन और एक का मल्टीप्लिकेशन का आधा होगा। अभी मुझे इन दोनों के बीच में लेना हो, यानी कि दो से ज्यादा और तीन से कम, मतलब अगर मुझे ढाई वर्ष का compound interest लेना हो तो जब ढाई साल का निकालूंगा तो तरीका वही है, एक बटा दो और दो और तीन के कोडों को ऐड कर दूंगा। तो जब दो और तीन के कोड को ऐड करोगे तो तीन दो पांच, तीन और एक चार, और ये यहां पे एक, ये हो गया ढाई साल का चक्रवृद्धि ब्याज। अभी इनको मिलाऊं तो यहां से मुझे मिलेगा साढ़े तीन वर्ष का compound interest. तो जब साढ़े तीन का निकालूंगा तो एक बटा दो तो पहले ही लिख लूंगा, लेकिन कोड के लिए वर्किंग क्या है, इनको यानी कि तीन साल और चार साल के कोड ऐड कर दिए जाएंगे। तो तीन साल का कोड मेरे पास ये आपका बन जाएगा चार तीन सात, इनको ऐड करूंगा छह तीन नौ, इसको ऐड करूंगा चार और एक पांच और फिर एक। इस तरीके से जितने चाहो, डेढ़ साल का, ढाई साल का, साढ़े तीन साल का। वैसे ये तो कहने की बात है कि आप पचास साल तक निकाल सकते हो, लेकिन जब आप कंपटीशन एग्जाम देने जाते हो तो वहां पचास साल का नहीं पूछता, आपसे क्या पूछेगा, दो साल का, तीन साल का, बहुत ज्यादा चार साल का। चार साल से ज्यादा क्वेश्चन मैंने अपने जीवन में तो नहीं देखा कि कोई ऐसा क्वेश्चन पूछा गया हो जिसमें पंद्रह साल का compound interest पूछ ले या पच्चीस साल का पूछ ले। जब भी पूछेगा एक दो तीन, बस गड़बड़ क्या करेगा आपका प्रिंसिपल। भाई प्रिंसिपल पूरा पूरा रुपए में होगा, दस हजार तो उसके अकॉर्डिंग आएगा, लेकिन अगर प्रिंसिपल रुपए में नहीं होगा, पूरा पूरा रुपए में नहीं होगा, तो थोड़ा सा मल्टीप्लिकेशन आपका बढ़ जाएगा, और अगर मल्टीप्लिकेशन अच्छे से आता है तो प्रॉब्लम होगी ही नहीं। एक एग्जांपल देखते हैं, सारी प्रॉब्लम अपने आप सॉल्व। सोच करिए, कोई क्वेश्चन दे दिया जाए आपको, मैं कोई छोटा सा क्वेश्चन ले लेता हूं। उसने कहा दो हजार रुपए का पांच परसेंट की दर से डेढ़ वर्ष का compound interest बताइए। अब देखिए डेढ़ साल की बात की गई तो डेढ़ कहां से आता है, एक और दो के बीच का कोड होता है। अब कोड निकालना मैंने सिखा दिया है, वन से स्टार्ट होता है और फिर वन वन ऐड होते बढ़ता चला जाता है। मैं यहां रख में एक बार फिर से निकाल के दिखा देता हूं। भाई एक साल के कोड में केवल एक आएगा और दो साल के कोड में क्या होता है, इसी में एक बढ़ जाता है, यानी कि दो हो जाएगा और उसके बाद फिर से एक। और जब डेढ़ साल निकालूंगा तो इसी एक और दो के बीच में आएगा, तो डेढ़ साल का जो कोड होगा वो वन बाई टू और इनका एडिशन यानी कि तीन और एक बनेगा।
और सॉल्व करने का तरीका 2000 का 5 परसेंट मतलब 2000 गुड़े पांच और बटे 100, तो 100 के दो जीरो कट गए तो बचा 20 पंचे 100, तो यानी कि 2000 का 5 परसेंट हो गया 100। और फिर से इसका फिर से 5 परसेंट, तो जब 100 का 5 परसेंट निकालोगे तो 5 ही आएगा। अब इनको मल्टीप्लाई करके ऐड करो और आधा कर दो, तो ये हो गया 100 तिया 300 और प्लस 5, ये हो गया 305, और इसको आधा कर दीजिए, डेढ़ साल का compound interest हो गया। तो आधा करोगे तो ये हो गया पंद्रह, एक सौ बावन रुपए पचास पैसे, यानी कि 2000 का 5 परसेंट से डेढ़ साल का जो compound interest आएगा वो एक सौ बावन रुपए पचास पैसे हो जाएगा। अब कोई जरूरी तो है नहीं डेढ़ साल का, अभी आपको डेढ़ के बजाय ढाई साल का पूछ ले तो क्या करेंगे? अगर ढाई साल का पूछ ले, चलिए मैं यहां ढाई लिख देता हूं, तो तुरंत मुझे दो और तीन का कोड जरूरत पड़ेगी। तो दो साल का कोड दो और एक बनता है और तीन साल का कोड इसी में एक बढ़ जाएगा तीन, फिर इसका एडिशन तीन और लास्ट में एक। और जब मैं ढाई वाला लेता हूं तो इनको जोड़ के आधा कर दो, तो हमारे लिए जो ढाई साल का कोड बनेगा वो तीन दो पांच तीन एक चार और एक, ये हमारा कोड हो गया। अब मुझे इसके लिए सिंप्लीफिकेशन करना है, तो 2000 का 5 परसेंट, तो जब 2000 का 5 परसेंट करोगे, अभी मैंने सिखाया 100 रुपए आएगा, फिर इसका 5 परसेंट करोगे 5 रुपए आएगा, और फिर इसका 5 परसेंट करोगे तो भाई 5 रुपए का फिर से 5 परसेंट, यानी पांच गुणे पांच बटे सौ, यानी कि ये 0.25 आ जाएगा। अब इनको मल्टीप्लाई कर देना है, तो ये हो गया 500 और प्लस 20 और प्लस 0.25, इनको ऐड करो तो ये हो गया 520.25 और डिवाइडेड बाई 2। सॉल्व कर दीजिए, दो दूनी चार, दो छाक बारह, इधर हो गया और इधर हो जाएगा दो इक्कम दो, दो दूनी चार, दो पंचे दस, यानी कि दो सौ साठ रुपए, यानी कि two six zero point one two five, इतना रुपया आपका compound interest हो जाएगा 2000 का 5 परसेंट की दर से। बहुत आसान होता है, दो चार क्वेश्चन पे और प्रैक्टिस करो लोगे जब, तो नंबर कुछ भी हो, परसेंटेज कुछ भी हो, अगर आपकी कैलकुलेशन ठीक है, कैलकुलेशन आपको आती है, यानी कि मल्टीप्लाई कर सकते हो, एडिशन कर सकते हो, परसेंटेज निकाल सकते हो, तो मैथ में कितने भी कमजोर आप क्यों ना हो, आपसे इसके क्वेश्चन आज के बाद गलत नहीं होने वाले। तो आज की वीडियो में बस यहीं तक। बहुत जल्दी किसी नए टॉपिक और नए वीडियो पर फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार। आप देखते रहिए Mathematics Gyan.